Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस आज हम एक ऐसी मूवी के बारे में बात करने वाले हैं जैसा कि हमारे रियल लाइफ में भी होता है। कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि हमें बॉयकॉट कर दिया जाता है या फिर इग्नोर किया जाता है, ग्रुप के अंदर एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। कैसा हो कि जब जंगल के जानवरों के बीच में भी ऐसा ही हो, किसी एक जानवर को बिल्कुल बॉयकॉट कर दिया जाए लेकिन फिर भी वो सबकी मदद करने के लिए अकेला ही चला जाए। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज हम सभी जंगल में चलते हैं जंगल के जानवरों की कहानी सुनने। मूवी की स्टार्टिंग में हम एक हेजहॉग को देखते हैं जिसका नाम latte था। हेजहॉग के नाम से जो गाइस अगर सबसे पहले मूवी याद आती है तो वो सिर्फ और सिर्फ सोनिक है। अगर अब तक भी आपने मूवी नहीं देखी है सोनिक की तो गाइस वो मेरे चैनल पे ऑलरेडी एक्सप्लेन करी हुई है, जिसका फर्स्ट और सेकंड पार्ट भी आपको मिल जाएगा, तो प्लीज उस मूवी को जरूर चेकआउट करिएगा। बैक टू द मूवी, इस जंगल के अंदर कई सारे जानवर रहते थे। यहाँ पे पानी की काफी ज्यादा कमी थी, इसी के कारण सारे जानवर किसी एक चीज के अंदर पानी इकट्ठा करके रखा करते थे। पानी खत्म होने लगा था, सारे जानवर परेशान थे। इसी के कारण सब लोग मिलके कुछ प्लानिंग करते हैं, जिसके बाद सीन एक गिलहरी पे शिफ्ट होता है जिसका नाम तुजुम था। जब तुजुम खेलने के लिए कुछ पिग और पैरेट को बुलाता है तो वो मिलके तुजुम को बहुत परेशान करने लगते हैं। तुजुम की आवाज सुन के यहाँ latte पहुंच जाती है, साथ ही में उन तीनों को डरा भी देती है। तुजुम को ये मतलब नहीं था कि latte ने उसकी हेल्प करी, बल्कि उसे तो बुरा लगता है कि अब अगर यहाँ से जो तीनों जानवर गए हैं वो मेरा बहुत बुरी तरीके से मजाक उड़ाएंगे, तो latte को ऐसा नहीं करना चाहिए था। तुजुम अपने घर पे एक नट को लेकर गया था, लेकिन गलती से उसके हाथ से वो फिसल जाता है और जाके सीधा latte के घर के बाहर गिरता है। Latte तुजुम को वापस से उसका नट लौटा देती है। तुजुम को पता चलता है कि latte सबके साथ में फ्रॉड कर रही है, आखिर उसने खुद के लिए पानी अलग से क्यों बचा के रखा है। इसी के कारण तुजुम उसे ले लेता है। Latte को पता था कि कभी भी इमरजेंसी आ गई तो शायद उसे खुद के लिए थोड़ा पानी अलग से सिक्योर करके रखना चाहिए। ऐसा वो इसलिए किया करती थी क्योंकि कोई भी latte से बात वगैरह नहीं करता था। तुजुम उसी शेल को लेके latte के पानी को पंपकिन के अंदर डालने वाला था, लेकिन गलती से उसका पैर फिसलता है और वो जाके सीधा पंपकिन के ऊपर ही गिर जाता है, जिस चक्कर के अंदर पंपकिन टूट जाता है और उसमें रखा हुआ सारा पानी भी बिखर जाता है। इसी समय यहाँ पे कोई दूसरे जानवर आते हैं। Latte और तुजुम डर जाते हैं और वहाँ से छुप जाते हैं। सारे जानवरों को पता चल गया था कि अब तो हमारा पंपकिन टूट गया है और हमारे पास बिल्कुल भी पानी नहीं है, आखिर ऐसा कौन करेगा। Latte और तुजुम दोनों ही साइड में खड़े होकर बात सुन रहे थे, जहाँ पे तुजुम का कहना था कि शायद इन्हें जाके सबको सब कुछ बता देना चाहिए, इन्हें झूठ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन latte ऐसा करने से मना कर देती है। Latte को पता था कि अगर वो किसी को समझाएगी तो भी कोई उसकी बात नहीं समझेगा। इस बहस के चक्कर में ही ये दोनों जिस पेड़ के अंदर बैठे थे वही पेड़ मीटिंग के अंदर जाके गिर जाता है और ये दोनों ही सबके सामने आ जाते हैं, जहाँ पे तुजुम जाके मीटिंग के अंदर बोल देता है कि ये सब कुछ उन्हीं के कारण हुआ था। जैसा कि latte ने कहा था कि कोई भी उसकी बात नहीं समझेगा और होता भी यही है, कोई भी जानवर उसकी बात नहीं समझता और सब उस पर चिल्लाने लगते हैं कि आखिर अब पानी कहाँ से आएगा। इसी समय यहाँ पे एक कौवा पहुँच जाता है जो कि आज से सालों पहले हुई भविष्यवाणी के बारे में बताता है। आसमान से एक स्टोन इस व्हाइट माउंटेन पे गिरा। माउंटेन पे उस स्टोन के होने के कारण वहाँ पे हमेशा से ही पानी रहने लगा, सभी के पास में पानी था। जिसके बाद में यहाँ पे भालुओं का राजा आया और वो उस आसमान से गिरे वाटर स्टोन को अपने साथ ले गया। यहाँ पे पानी बचा ही नहीं, सब कुछ सूख गया। अगर कोई भी जाके उस भालू से फाइट करेगा और उस वाटर स्टोन को वापस ले आएगा अपनी जगह पे तो पानी लौट आएगा।
सबकी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएगी। लेकिन यहाँ के जानवरों को तो ये बात सच लगती ही नहीं है। उन्हें लगता है कि क्रो छोटी मोटी बात कर रहा है। लेकिन तब latte बोलती है कि हो सकता है ये बात बिल्कुल सच है और आखिर हमारे पास में ऑप्शन ही क्या है, ये आखिरी उम्मीद है। अब latte इस आखिरी उम्मीद का सहारा लेते हुए अकेले ही उस वाटर स्टोन को ढूंढने के लिए निकल जाती है। आगे जाने के बाद रास्ते के अंदर उसे एक बीवर मिलता है। Latte उसे भालू की गुफा का रास्ता पूछती है। बीवर उसे रास्ता बता देता है और latte आगे की तरफ निकल जाती है। रात होने पे latte एक जगह पे रेस्ट करती है। अगली सुबह तुजुम latte के घर पे पहुंचता है, जहाँ पे उसे latte मिलती ही नहीं है और वो समझ जाता है कि latte जरूर वाटर स्टोन को ढूंढने के लिए निकल गई है, वो भी बिल्कुल अकेले। तुजुम अब latte को ढूंढता ढूंढता पहुंच गया था उस तक और उसे मिलते ही वो उसे वापस घर चलने के लिए कहता है। लेकिन latte उसके साथ जाने के लिए मना कर देती है कि उसे वापस जंगल नहीं जाना, आखिर जंगल जाके क्या मिलेगा, इससे अच्छा तो उसे वाटर स्टोन को ढूंढने के लिए जाना चाहिए। ये दोनों बातें कर ही रहे थे कि तभी इनके पीछे एक जंगली बिल्ली आ जाती है जो कि इन्हें पकड़ना चाहती थी, लेकिन फॉर्चुनेटली उसके ऊपर एक पेड़ आके गिर जाता है जिससे कि वो वहीं पे बेहोश हो जाती है। मौका देख के latte और तुजुम दोनों ही आगे बढ़ जाते हैं और उनकी जान बच जाती है। यहाँ तुजुम की फैमिली को जंगल के अंदर ये बात पता चल गई थी कि तुजुम घर नहीं लौटा है और हो सकता है कि वो जरूर latte के पीछे पीछे गया हो। यहाँ तुजुम कंटिन्यूअसली latte को समझाने की कोशिश करता है कि वो भविष्यवाणी सच नहीं है और अगर वाटर स्टोन हुआ ही नहीं तो तुम कहाँ जाओगी, लेकिन latte उसकी बात नहीं मानती और उसे बस आगे ही बढ़ना था। Latte अब तुजुम के ऊपर भड़कने लगी थी कि आखिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, मुझे आगे जाने दो। ये दोनों ही फाइट करते करते केव के अंदर पहुंच जाते हैं, जहाँ पे इन्हें एक फ्रॉग मिलती है और वो इनसे यहाँ आने का रीजन पूछती है। जहाँ पे latte बताती है कि वो जंगल से इसलिए निकली है ताकि वो सबके पानी की प्रॉब्लम को दूर कर सके। ये बात सुन के तो वो फ्रॉग भी बड़ी खुश हो जाती है कि सच में जंगल में तो बहुत प्रॉब्लम है और अच्छा हुआ जो तुमने इसके बारे में कुछ सोचा। वो फ्रॉग latte को और तुजुम को यहीं रुकने के लिए कहती है कि आज रात तुम यहीं रुक सकते हो। अगली सुबह तुजुम और latte यहाँ से निकलने वाले थे, तब फ्रॉग उन्हें जाने से पहले रास्ते के लिए कुछ बेरीज भी देती है। ये लोग जंगल पार करते करते बहुत आगे तक पहुँच गए थे और इसी समय इनके सामने एक बहुत बड़ा भेड़ियों का झुंड आ जाता है, जो कि इनसे पूछते हैं कि आखिर तुम यहाँ क्यों आई। तब latte डरती डरती सब कुछ बता देती है कि वो भालुओं के राजा के पास में जाने वाली है वाटर स्टोन को लेने के लिए। पहले तो ये भेड़िए बहुत हंसते हैं कि आखिर भालुओं के राजा से कौन जीत पाया है, लेकिन फिर कुछ सोच के वो latte को यहाँ से जाने देते हैं। इनका कुछ अलग ही प्लान था। आगे बढ़ता बढ़ता तुजुम अब बिल्कुल परेशान हो गया था कि हम कितना दूर और चलेंगे, यहाँ पे भालुओं की कोई गुफा नहीं है और अब तुम्हें मेरे साथ घर चलना चाहिए। लेकिन latte कहती है कि अब जब मैं इतनी दूर आ गई हूँ तो मैं यहाँ से पीछे मुड़ के तो बिल्कुल नहीं जाऊंगी। तुजुम आगे बढ़ता है और latte को बेरीज लौटा देता है कि तुम अगर आगे जा रही हो तो ये बेरीज तुम रखो। तब latte उसे बेरीज लेने से मना कर देती है। एक बार फिर से ये दोनों झगड़ा करने लग जाते हैं। इस चक्कर के अंदर इनके हाथ से बेरीज भी गिरती है और साथ ही में latte भी नीचे गिर जाती है। अब तो वो तुजुम के ऊपर भयंकर गुस्सा करती है कि आखिर उसके चक्कर में पहले ही latte लेट हो रही है और अब वो यहाँ से बिल्कुल अकेली जाएगी। तब तुजुम सोचता है कि अब जब वो latte के साथ में इतना दूर आ चुका है जंगल से तो वो उसे अकेला छोड़ के तो बिल्कुल नहीं जाएगा। जब तुजुम latte के पास में जाने के लिए एक माउंटेन को क्रॉस करता है तो उसके सामने एक बहुत बड़ा सा जंगल था जो कि बिल्कुल हरा भरा था, ऊपर से उसके अंदर पानी भी था। उसे वहाँ पे सारे भालू भी दिख गए थे। इसका मतलब था कि भालुओं का राजा जरूर यहीं रहता होगा। यही बात बताने के लिए वो latte के पास जाने ही वाला था, लेकिन गलती से वो नीचे गिर जाता है, जहाँ पे कई सारे भालू थे एक साथ में। यहाँ पे उसे राजा का बेटा मिलता है जिसका नाम अमारो था। अमारो को पता था कि उसके ऊपर कुछ तो है, लेकिन फिर भी वो तुजुम के ऊपर गुस्सा नहीं करता क्योंकि अमारो एक बहुत अच्छा भालू था। तुजुम अमारो की मदद से गुफा के अंदर तक पहुंच जाता है। यहाँ पे दूसरी तरफ latte एक दूसरे हेजहॉग को देखती है जो कि बहुत ज्यादा बूढ़ा था। Latte ने आज से पहले अपने जैसा कोई और हेजहॉग देखा ही नहीं था, तो उसे वो अपनी फैमिली लग रहा था। लेकिन ये बूढ़ा हेजहॉग latte को मना कर देता है कि वो उसकी फैमिली नहीं है। Latte उस बूढ़े हेजहॉग को परेशान कर देती है क्योंकि उसे भालू की गुफा के बारे में जानना था। आखिरकार परेशान होके वो बूढ़ा हेजहॉग latte को भालू की गुफा का रास्ता बता देता है। Latte के सामने पानी तो था, लेकिन उसके पास जाने की जगह नहीं थी। वहीं दूसरी तरफ तुजुम और इसी के साथ में अमारो बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे। तुजुम अपने आंखों के सामने बहुत सारा पानी देखता है। यहाँ दूसरी तरफ latte भी इसी गुफा के अंदर पहुँच गई थी और उसे भी बहुत सारा पानी दिखाई देता है। Latte के बिल्कुल सामने भालुओं का राजा था और इसी के साथ में वाटर स्टोन भी था, लेकिन गलती से उसका पैर फिसल जाता है और वो पानी के अंदर गिर जाती है। दो भालू उसे पकड़ लेते हैं। उन्हें लगता है कि ये मछली है, लेकिन ये मछली से थोड़ी अलग लगती है, इसी के कारण वो उसे बंद कर देते हैं। इसी समय तुजुम भी यहाँ आ जाता है और latte से मिलकर बड़ा खुश होता है। साथ ही में वो उसे अमारो के बारे में भी बताता है जो कि राजा का बेटा है और उसका बहुत अच्छा दोस्त है। यहाँ पे अमारो आके इन दोनों से मिलता है और अब तो latte की भी दोस्ती हो जाती है उससे। अमारो इन दोनों की यहाँ से भागने में मदद करता है, लेकिन सारे भालू मिलके इन सबको पकड़ लेते हैं। तब यहाँ पे latte बताने लगती है राजा को कि वो यहाँ पे आखिर क्यों आई है, उसे अपने जंगल की मदद करनी है क्योंकि वहाँ पे पानी बचा ही नहीं है, सब कुछ सूख गया है। जब ये बात राजा को पता चलती है कि यहाँ पे ये छोटी सी हेजहॉग वाटर स्टोन चुराने आई है तो उसे बहुत गुस्सा आता है। इसी के कारण वो सारे भालुओं को ऑर्डर देता है कि इन दोनों को उठा के बाहर फेंक दो और ये तो बस अब अपना एंजॉय करेंगे, पानी के अंदर जाके बहुत सारा डांस करेंगे। Latte इसी टाइम का फायदा उठाती है और तुजुम के साथ सीधा उसी जगह पहुंच जाती है जहाँ पे वाटर स्टोन था। ये दोनों ही मिलकर वाटर स्टोन को निकाल लेते हैं। जैसे ही वाटर स्टोन निकलता है तो यहाँ का सारा पानी सूख जाता है, जिसके बाद में यहाँ का राजा latte को पकड़ने के लिए अपने सारे भालू को इनके पीछे लगा देता है। Latte भी फुल स्पीड से भागती है। अमारो एक बहुत ही अच्छा भालू था और उसे पता था कि latte जो भी कर रही है बिल्कुल सही कर रही है। इसी के कारण वो latte को यहाँ से भागने में मदद भी करता है और साथ ही में ये भी कहता है कि जाके इसे व्हाइट माउंटेन पे जल्दी से लगा दो ताकि सबके पास पानी आ जाए। किंग भी अब तक यहाँ पहुँच गया था, लेकिन उससे पहले ही अमारो latte और तुजुम को यहाँ से भागने के लिए कहता है। तुजुम और latte यहाँ से निकलते हैं, लेकिन आगे जाके उन्हें भेड़िए पकड़ लेते हैं। इन भेड़ियों को तो बिलीव ही नहीं था कि आखिर ये हेजहॉग और गिलहरी मिलके इतने बड़े भालू से वाटर स्टोन चुरा के ला पाएंगे। भेड़ियों का तो काम हो चुका था क्योंकि इनके बिल्कुल सामने वाटर स्टोन था। इतनी ही देर में यहाँ पे भालू का राजा भी आ जाता है और साथ ही में वो जंगली बिल्ली भी आ जाती है। ये सारे के सारे वाटर स्टोन के लिए लड़ने लगते हैं, लेकिन तब तुजुम यहाँ पे इन सबका ध्यान भटकाने लगता है और कहता है कि अगर जिसको भी वाटर स्टोन चाहिए तो उससे पहले इन्हें गेम खेलना पड़ेगा। Latte इतनी ही देर के अंदर उस व्हाइट माउंटेन के ऊपर पहुंच जाती है और जाके सीधा वाटर स्टोन को लगा देती है। देखते ही देखते यहाँ पे तो पानी आना शुरू हो जाता है, जहाँ पे कई सारे जानवर तो पानी के अंदर भी बह जाते हैं। पानी को देखते ही बाकी जंगल के जानवरों को भी पता चल गया था कि latte अपने मिशन के अंदर सक्सेसफुल हुई।
आखिरकार उसने वाटर स्टोन को सफेद पहाड़ी पे लगा ही दिया। वही क्रो इन दोनों के जंगल में आने के लिए मदद करता है। तो जुम की फैमिली उसे वापस पाके बहुत खुश थी। साथ ही में अब सब Latte को एक्सेप्ट कर लेते हैं क्योंकि Latte ने तो बहुत बड़ा काम किया था, जंगल में सबके लिए पानी की प्रॉब्लम्स को दूर कर दिया था। अब जंगल के अंदर पानी आने के बाद सभी बहुत खुश थे। और इसी के साथ गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।